दोनों हाथ उठाके बोले भारत माता की जरा दोनों हाथ उठे कोई टेक्निकल प्रोब्रम ना हो तो भारत माता की वान दे वान दे योगे सर्भगवार्श किष्ण चंद्र जी की आज गीता जैन्ती महोत्साव और ये हर्याना की पावन धरा काफी वक्त हो गया बहुत लंबे समय तक बच्चों का शान्त हो करके बैठना जरा मुश्किल सा होता है लेकिन मैं यहां के बच्चों के धैर ये एकाग्रता और इतने इस तपतपाती धूप में बैठे वे आपकी इस अनुशासन और आपके इस पूरे महोत्साव की आपने जो गरिमा बनाई है उसके लिए मैं आप स्वयम आपका भिनंदन करता हूँ आपको बहुत बहुत बढ़ाई है कि आप इतने अनुशासित इतने उत्साही इतने पराक्रमी बच्चे है कि आपको देखकर कि मुझे भी अपना बच्चपन याद आया एक अनपढ़ माबाब के घर सरकारी स्कूल में फिर आगे सीक्षा दीक्षा भी गुर्कुल में पढ़ा गीता के कुछ श्लोक मेरी प्रेणा बने और उनके भी कुछ अंस उनको पढ़ता हुआ आपसित बहुत सार गर्वित कुछ निश्कर्ष की रुप में बात कहना चाहता हूँ पहले तो आपने पढ़ाई है फिर से एक बार मेरी साथ गीता की कुछ श्लोकों को पढ़ लेंगे जीवन का प्रियोजन क्या है जीवन का प्रियोजन है इस धर्ती पर भगवान के एश्वर्य को उतार देना जितनी भी इस प्रमाहंड में सक्तियाओं सारी परमात्मन हमारे भीतर दी अनंत जियान हमारे मस्तिस्क में है जियान का आधार है हमारा मस्तिस्क सम्वेदनाओं का आधार है हमारे हिदे और कर्म और पुर्शार्थ का आधार है हमारी भुजाएं और जब ये जियान और सम्वेदना और कर्म हमारे जीवन में पूरे उतरते हैं इसी का नाम है धर्म यदा यदा ही धर्मस्य अगलाने रभावती भारतो अभ्युत्भानम धर्मस्य तदात मानम स्रिजाम्य हम और किसके लिए मेरे साथ सम्मिल करके बोलेंगे परित्राणाय साथूनाम बहुत अच्छा बोल रहे हैं मिल करके बोलो परित्राणाय साथूनाम विनाशायच दुस्कृताम धर्मसंस्था पनार्थाया संभवामी युगे युगे यह भगवान किष्ण के ही जन्म का प्रियोजन नहीं हमारे भी जन्म का प्रियोजन है कि हम जहां पैदा हुए हैं हम उसका तो गोरो बढ़ाएं ही हम इस धर्ती पर पैदा हो करके धर्ती माता भारत माता गीता माता वेद माता अपने पुर्वजों का गौरों बढ़ाएं ऐशी शक्ति ऐसा सावर्थ्य परमात्मा ने हम सब को दिया है और उसका एक याधार है कर्म करो मेरे साथ मिलकर के बोलिए योगस्थाह कुरुकर्माणी योगाह कर्मसु कौसलम योग का अर्थी ही है गीता का अर्थी ही है सब सास्त्रों का सार यही है कर्म करो पुर्शार्थ करो ये जितने भी मंच पर महनुभाव बैठे हैं हमारी शद्धामई विदूशी बेहन सुस्मा जी ने ये पूरे विश्व में भारती धर्म दर्शन अध्यात्म संस्कृति का और भारत माता का गोरो बढ़ाया है तो कर्म और पुर्शार्थ की प्रतिमूर्ती अभिनंदन है एक बार उनका ये हरियाना की बेठी है ये हरियाना का गोरो है भारत माता का गोरो है कर्म करके इन्होंने पूरे विश्व में भारत का यश और गोरव बढ़ाया हमारे गीता मनीशी जी जो इस पूरे अनुष्ठान के प्रेणा स्रोत हैं वो हमारे ये जीय पुरुश हैं और खटर साहब ने उनकी प्रेणा को साकार रूप दिया इसके लिए एक बार हर्याना स सरकार का और खटर साब का भी बहुत अभिननदा ना इस गीता जैन्ती महत्साव के लिए और उसके प्रेणा पुरुश हमारे शद्धे गीता मनीशी जी यहां हमारे शद्धे पुझ्य चिदानंद मुनी जी जो पिसले 40 वर्षों से ये इन से लेकर के पुरी दुनिया के लगबग 500 देशों में भारत का प्रतनिधित्व करते हैं और उस भारत भारतियता का गोरो बढ़ाते हैं तो पुझ्य सुधान सुझी महराज जो हमारे गुर्कुलिय परंपरा के सहयात्री हैं और अभी जिनको आप सुन रहे थे उन्होंने कौंटूम फिजिक से लेकर के स आपके भीतर उन्होंने डाल दिया यह जो भी मंच पर महापुर्श बैठें यह कर्म की बदोलत बैठें आज तुम्हारे सामने कंपड माबाप का बेटा सरकारी स्कूल में गुर्कुल में पढ़कर के यदि विदेशी कंपनियों का सीर्शासन हमने कराया और थोड़ दिन उड़ाया है हमने कोका कोला को टॉलेट के लिए बता करके और लोगों के अंदर एक स्वास्थे की जागरूपता का बीज वोया है तो इसके पीछे आधार है कर्म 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 पुर्शार्थ करो करो कभी मत अनुभव करना के आप किस घर में किस गाउ में पैदा हुए हो बस बहुत बड़ा सोभागे भगवान ने मुझे इंसान बना दिया बाकी तो मुझे भगवान ने वो ग्यान वो सम्वेदना और कम करने की शक्ति दिये मुझे दुनिया में कुछ भी कर सकता हूँ और ऐसे ही संकल्प वाले जब गीता पड़ते हैं सवा करमना अतम भ्यर्च्य शिद्धिम विन्दति मानवाय सबको सिद्धी चाहिए संपन्नता चाहिए सफलता चाहिए विजय चाहिए सुक्षानती समृध्धी उसका आधार है कर्म सवा कर्मना भगवान की पूजा कर्म ही है स्वाक कर्मना अपने कर्म से तमभ्यर्च उसकी पूजा कर सिद्धिम्विंदत इवान मनुष्य सफलता पाएगा आज एक संकल्प ले करके जाएं कि आप जो पढ़ते हैं उसको इतना अच्छा पढ़ो इतना अच्छा पढ़ो कि लोग आपका उधान दें मैं बत्पन से सोचा करता था पूरी दुनिया में किसी भी परिक्षा में 10-20 लाख बच्चे बैठते हैं और उसमें एक बच्चा प्रथम आता है तो मैं क्यों नहीं हो सकता है और मैं आज तुम्हारे सामने खड़ा हो कि इस बात को कह रहा हूं मैं चाए स्कूल में रहा चाए घुरकुल मैं रहा चाए योग कर रहा हूं चाए करमयोग कर रहा हूं जहां रहा हूं प्रथम बन करके खड़ा हुआ हूँ जहां रहा तो आप क्यों नहीं हो सकते मुझे किसी की बैक नहीं थी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी के ना किसी कोर्पेट हाउस की ना किसी घराने की ना किस पैदा किया है तो मुझे वो करके दिखाना है जिससे मैं अपने पुर्वजों को गोरों दे सको अपनी भारत माता का गोरों वर्धन कर सको और आप से एक यावान कर रहा हूं कि आपने ये गीता के अठारे श्रोक याद किये योगासन भी किये बहुत अच्छी बात पढ़ा संसुद्धी तेजक्षमा धृति शोचम जो भी सास्त्र में लिखा हूँ हमारे जीवन में उतराए ने तो सास्त्र तो मात्र पाठ हो जाता है मात्र पहारायनी लीकर ना जो कीता में लिखा हूँ हमें करके दिखाना है जैसे भगवान किशन ने एक तरफ करोड़ों की सेन और एक तरफ भगवान योगेश्वर का हात मबल उनका पुर्शार्त उनका प्राक्रम और उसने उनको विजय दिलाई ऐसे आप संकल्प लेकर के जाएंगे हम अपने स्टडी में अपने अध्यान में हम जियान के क्षेत्र में प्रथम रहेंगे तो नॉलेज में रहना है आपको नमबर है है एन फिटनेस में नमबर डिसिप्लीन में भी नमबर करेक्टर में भी नमबर जब आप नमबर वन होंगे जब आप महान होंगे तो हम कहते हैं न मेरा भारत जोर से बोलो मेरा भारत तो हमारी महानता से मेरा भारत महान होगा और वह कैपिबिलिटी वह कै बाबर दिये बिना किसी भेदभाव और पक्षपात के कोई पक्षपात कोई डिस्क्मिनेश इसमें नहीं ना पुर्षका ने प्रहमन अक्षत्रिय वैश्य शूद्र दली तादिवास वनवासी का आप किसी भी कुल्वंस जाती में पैदा हुए आप जहां हैं वहां प्रतम क कोटी के विक्ति हो सकते हैं अब यहां जाती पुछी जाती राजनीती में तो जाती का जहर बहुत गहरा घुल गया है मेरे से लोग पूछते बाबाजी और बात सारी ठीक है तो इवताति चाथ कि ए मनका मानस दिखता नहीं कि बदेन वोट तु दिख्षा असली वाली बत तो मैंने का सिलिवाली सुन ले जो अज्ञान को दूर करे वो ब्रहमन जो अज्ञान को दूर करे वो क्या बोले बच्चो जो अभाव को दूर करे वो वैश्य जो अन्याय को दूर करे वो ख्षत्री है तो मेरे साथ एक बार मिल करके बोलेंगे ये समझना हमें और ये वेद क का ग्यान है ये गीता का ग्यान है जो अज्ञान को दूर करें वह ब्रह्मन जो अन्याय को दूर करें वह क्षत्रिय जो अभाव को दूर करें वह वैश्य और जो अपवित्रता को दूर कर समाज में पवित्रता को फैलाए वो शूद्र और हम फोरीन वन हैं सभी क्या वोला हम फोरिन ब्रह्मन से मुकमा सिद्वा हुरा जन्या कृता उरूत अधसियत वा शपद्ध्धाम सुद्रो अजायत अपने भीतर है चार वेद हमारे भीतर हैं चार वना अश्रम धर्म हम में सारा ब्रह्माहंड है ये गीता का ग्यान आपको आज संकल्प ले करके जाना है आप जहां रहेंगे वहां रहेंगे नमबर और जब आप नमबर वन होंगे तो हर्याना होगा नमबर और जब हर्याना नमबर वन होगा तो भारत होगा नमबर बस यही तो करना है और यही गीता महुत सो मनाने का धे है बाकि ठीक है या गीता पाठ आपने किया वो करना चाहिए मैं भी गीता पाठ करता हूं मेरे जोले में हमेशा गीता रहती है मैंने गीता और उपनिशद इसको अपने जीवन का अधार बनाया है हमेशा और रोज मैं गीता के कम से कम एक दो तो अध्याय का पाराण करता हूं एक बार फिर से मेरे साथ बोलेंगे योगाह करमसुप उशलम बोलो एक्षिलेंस, एक्सपर्टीज, कुशलता, आम भासा में बोलते हैं हूनर, अपने भीतर हूनर ऐसा पैदा करो जब तुम खड़े हो तो सारे जमाने की निगाहें तुम पर टिक जाएं, ऐसा बन करके दिखाओ कि जद जिदर से तुम चलो, वो रास्ता बन जाए, जहां तुम पहुंचओ, वो मंजिल बन जाए, जो तुम करो वो इतिहास बन जाए, ऐसा आपको बन करके दिखाना है इसलिए मैं एक भजन गाया करता हूँ जमी सलाम करे, आसमा सलाम करे, करो वो काम की सारा जहां सलाम करे मिटा दो जुम की आधी की तुम फुलाद बनो, खाक में मिल कर भी कौम की उलाद बनो तुम्हारे कारवा को नोजवा सलाम करे, करो वो काम की सारा जहां सलाम करे ऐसा आपको बन करके दिखाना है यह आज मेरा आपके सब के लिए संदेश और देखो आप यह ऐसे ही बन करके दिखाना कि आपके उधारण आपके चर्चे आपके आदर्शों की बात पूरी दुनिया में हो आप ऐसा करके दिखाएंगे आप ऐसा बन करके दिखाएंगे इस संदेश के साथ कि आज यहाँ पर आना आपको एक प्रेणा दिवस बने आपके लिए एक यादगार का दिन बने कि मैं अंतराष्टिय गीता जैनती महत्साओं में कुरुक्षेत्र गया और वहां समय ने प्रेणा पाई कि मैं अपने प्रेणा की माटी का अपनी इस भारत माता का गोरो मैं पूरी दुनिया में बढ़ाओंगा मैं एक बार पुना आज के इस पावन दिवस पर जो इतनी सुंदर व्यवस्था की और बच्चों ने प्रतम तो बहुत सुंदर योगा भ्यास किया उसके लिए एक बार जोर दे अब भिलंदन आप सबका किया आप योगी बने कर्मयोगी बने सहयोगी बने जो अच्छे कारियां और उपयोगी बने राष्ट के लिए बहुत अच्छा योग की आपने और आपने गीता के जो अठारे स्लोक भी सुनाए वो भी सर्वस्रेष्ठ तरीके से सुनाए उसके लिए दुबारा से अपना भिलंदन कीजिए और ऐसे ही जैसे आज आज आपने सर्वस्रेष्ट दो प्रस्तूतियां दी ऐसे जीवन में आप सर्वस्रेष्ट बनेंगे या पिक्षा रखता हुआ और अगली बार जब हम आएं तब अठारे स्लो की नहीं हमने मैं मंच की जानकारी के लिए भी कहना चाहता हूँ हमने तै कि कोई भी गीता समान करेगा अभी करीब सो से जादा बच्चे तो हमारे पास हैं जिनको अठारे धैपुरी गीता याद है और अगले साल तक करीब पांसो हो जाएंगे जो भी गीता कंठस्त करेगा कोई भी व्यक्ति उसको पतंजली योग पीठ के और से बीस हजार रुपए का हम इनाम देंगे कोई भी कर लें चोई सो करें पांसो करें हजार करें तो आप में से भी कुछ बच्चे जून जुलाई में छुटी की दिनों में अठार अठार अध्या याद कर लेते हैं तो जो भी गीता याद करेगा उसको चाहिए वो सो हो पांसो हो हजार हो उनको पतंजली योग पीठ के और से बीस हजार रुपए अलग अलग सास्त्र अश्ट्र अश्ट अध्याई प्रत्वामृत्ति काशी का महाभाश्य इनके पर हमने 30 से ले करके 50,000 रुपए वेदों पर भी 50,000 से 30,000 से ले करके रिगवेद के लिए 1 लाक कुल वेदों के लिए 2 लाक रुपए अलग अलग सास्त्रों के लिए 25 से 50,000 रुपए अलग सास्त्रों को इसमान कीजिए और जो सास्त्रों में लिखा है वैसा जीवन जी क कि...